सो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का एक और न्यू वीडियो पर। जैसा कि मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में बताया था कि जिस मीटिंग का अपन बेसब्री से इंतजार कर रहे थे, जिस मीटिंग से अपन को इतनी ज़्यादा उम्मीदें थी कि हाँ अब हमारा कोई डिसीजन आ जाएगा कि एग्जाम postpone होने हैं या फिर नहीं होने हैं, स्कूल वगैरह ओपन होने हैं या फिर नहीं होने हैं, तो वो मीटिंग आपके मामा जी कर चुके हैं और डिसीजन के नाम पर आपको क्या दिया है, और भी ज़्यादा वेट।
मारो हमको, मारो हमको, जिंदा मत छोड़ो सालो।
और प्रीवियस वीडियो में मैंने आपको बता दिया था कि आपके मामा जी ने क्या कहा है कि अभी हम एक्सपर्ट वगैरह से बात करेंगे, उसके बाद हम आपको कोई डिसीजन देंगे। तो अभी एक दो दिन और वेट कीजिए, हो सकता है कि एक दो दिन में आपका कोई डिसीजन आ जाए। और यहाँ पर एक अच्छी बात हो सकती है, अगर ये एक दो फरवरी में डिसीजन करते हैं, यानी कि फरवरी के फर्स्ट वीक में ये डिसीजन करते हैं, तो ऑब्वियस सी बात है आपके स्कूल वगैरह तो ओपन नहीं होंगे इकतीस के बाद। और अगर फर्स्ट वीक में आपका डिसीजन किया गया तो एग्जाम में आपके काफ़ी ज़्यादा कम दिन बचेंगे, तो आपके एग्जाम हो सकता है कि आगे बढ़ाए जाएँ। तो अभी तो कुछ नहीं कर सकते हैं, अभी आपको डिसीजन का वेट करना है बस। तो वो सब अपन देखते हैं कि आगे क्या होता है। पर आज की वीडियो में मैं आपको कुछ अच्छा बताने जा रहा हूँ। जिन बच्चों की तैयारी वगैरह नहीं है वो इस वीडियो को ज़रूर से ध्यान से देखिए, क्योंकि अभी एक न्यूज़ सामने आई थी जिसे कि मैं कवर नहीं कर पाया था इनके डिसीजन मीटिंग वगैरह के चक्कर में। और ये न्यूज़ थी आपके क्वेश्चन बैंक के रिस्पेक्ट में। न्यूज़ के थ्रू आपको यही बताया जा रहा था कि क्वेश्चन बैंक कितनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। कुछ बच्चों के ऐसे कमेंट मैसेजेस आए थे कि सर अभी तक हमने तैयारी नहीं की है, काफ़ी कम टाइम बचा हुआ है, कुछ ऐसा बता दो कि हम पास हो जाएँ। तो मैं आपको यहाँ पर बताऊँ, अगर आप इस न्यूज़ को वीडियो पॉज करके पढ़ेंगे तो आपको इसकी इंपॉर्टेंस बताई गई है कि MP board के जो अधिकारी वगैरह हैं उन्होंने दो महीने काम करके इन क्वेश्चन बैंक को बनाया है और जो गवर्नमेंट स्कूल्स वगैरह हैं वहाँ पर भी इनसे ही तैयारी करवाई जा रही है।
जोर जोर से बोल के लोगों को स्कीमें बता दे।
ये न्यूज़ कोई पुरानी नहीं है, इसको अगर आप ध्यान से देखेंगे तो यहाँ पर आपको बताया जा रहा है कि ऑनलाइन भी इन्हीं से ही बच्चों की तैयारी करवाई जा रही है। और यहाँ पर आप एक बात कंफर्म कीजिए, मार्केट में काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चन बैंक है, बट न्यूज़पेपर में आपको बताया गया है कि जो क्वेश्चन बैंक हमने विमर्श पे आपको दी हैं उनसे आप यहाँ पर तैयारी करेंगे तो आपके अच्छे नंबर आएंगे। और बोर्ड की भी यही तैयारी, अगर आप हेडिंग देखेंगे तो आपको समझ में आएगा, बोर्ड आपको यही बताना चाह रहा है कि बच्चों के अच्छे नंबर कैसे आएँ, इसी कारण से हम उनको क्वेश्चन बैंक से तैयार करवा रहे हैं। क्योंकि अगर मैं आपको यहाँ पर एक पॉइंट बताऊँ, अभी आपको जो प्री बोर्ड हुए थे गवर्नमेंट स्कूल्स वगैरह में, जो कि आपके ओपन बुक हुए थे, उनका अगर आप क्वेश्चन पेपर मैच करोगे तो 80 टू 90 परसेंट वो पूरा क्वेश्चन बैंक से ही मैच हो रहा है। तो इससे आप समझ सकते हैं कि अगर आपकी तैयारी नहीं है, कुछ भी आपने नहीं पढ़ा है, तो क्वेश्चन बैंक पढ़ के आप पास आराम से हो जाओगे। और मैं आपसे ये भी कह रहा हूँ कि क्वेश्चन बैंक पर पूरी तरीके से डिपेंड मत हो, अगर आपको अच्छे नंबर चाहिए तो क्वेश्चन बैंक साथ में प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर, अगर ये कॉम्बिनेशन आपने अपनाया तो आपके बोर्ड एग्जामिनेशन में अच्छे नंबर आ सकते हैं। प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर उठाइए, उनमें से जो क्वेश्चन है, क्योंकि आपके टॉपिक्स वही हैं, क्योंकि कुछ बच्चों का सोचना ऐसा है कि प्रीवियस ईयर तो हमारी बुक वगैरह दूसरी थी और इस बार हमारी चेंज हो गई है। तो मैं आपको बताऊं टॉपिक्स वगैरह आपके सेम है, हिंदी इंग्लिश में आपको थोड़ी सी दिक्कत आ सकती है, बट जो आपके मेन मेन सब्जेक्ट होते हैं उनको आप प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन प्रैक्टिस कीजिए, वो काफ़ी ज़्यादा चांसेस होते हैं कि रिपीट हो जाए। सो स्टूडेंट, अगर आपको भी पढ़ाई करते टाइम आते हैं डाउट, तो यहाँ पर परेशान मत होइए, आपके सारे डाउट का आंसर देगा आपको डाउटनट। जिस भी क्वेश्चन में आपको डाउट है उसका फोटो कीजिए, उसको क्रॉप कीजिए और विद इन 5 सेकंड आपके सामने उसका आंसर आ जाएगा, वो भी फ्री में। अब आप पूछ सकते हैं अपने कितने भी डाउट कभी भी और कहीं भी। अब आपका डाउट कहीं का भी हो, छठी से बारहवीं तक का, IIT का, जेई का, NEET का, या फिर CBSE का, बिहार का, या फिर other state board का, कोई भी सब्जेक्ट हो यहाँ पर मैटर नहीं करता, physics, chemistry, math, bio, science, आपके सभी डाउट का आंसर दिया जाएगा डाउटनट ऐप पर। अभी इस ऐप पर कंडक्ट हो रहे हैं ऑनलाइन लेक्चर्स, तो इनको पढ़ के भी आप अपने जो परसेंटेज है उन्हें इंप्रूव कर सकते हैं नाइन्थ से ट्वेल्थ तक, और अपनी IIT-JEE की भी प्रिपरेशन कर सकते हैं। इन लेक्चर्स का फ़ायदा उठा के अभी तक काफ़ी बच्चे अच्छे परसेंटेज गेन कर चुके हैं, तो आप भी ज़रूर से ऐप को डाउनलोड कीजिए। तो अगर आपकी अभी तक तैयारी नहीं है, आपने कुछ भी नहीं पढ़ा है, तो आप क्वेश्चन बैंक करके और प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर करके पास आराम से हो सकते हो। और अभी आपके पास टाइम है तो इन पर आप ज़्यादा ध्यान दीजिए। बाकी जो भी होगा डिसीजन जो भी होगा वो सब मैं आपको आगे बता ही दूंगा। तो अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब करके नहीं रखा तो ज़रूर से करके रखिए, नोटिफिकेशन आइकन ज़रूर से ऑन करके रखिए। किसी तरह का कोई डाउट आता है तो आप मुझे इंस्टाग्राम पर डायरेक्ट डीएम करके बात कर सकते हो।